मॉर्निंग बच्चों, आज हम संगत कोण अभिगृहीत पढ़ेंगे पहले। संगत कोण अभिगृहीत है क्या? यदि एक तिर्यक रेखा, आपके पास ये तिर्यक रेखा है, दो समांतर रेखाओं तो समांतर रेखाएँ एन और एम है, इसको इसका प्रतिच्छेद करें तो संगत कोणों का प्रत्येक युग्म बराबर होगा। तो संगत कोण के कितने युग्म बन रहे थे आपके? चार युग्म बन रहे थे, तो प्रत्येक युग्म बराबर होगा। इट मीन्स आपके पास संगत कोण का पहला युग्म क्या होगा आपके पास? इस लाइन के ऊपर तिर्यक रेखा के राइट साइड में देखिए, कोण एक और कोण पाँच, ठीक है, कोण एक कोण पाँच बराबर होगा, इस कोण एक और कोण पाँच, ठीक है। फिर दूसरा आपके पास, फिर इस रेखा के नीचे का, इसी ओर का नीचे का दो और क्या कहते हैं छः, ये युग्म बराबर होगा। तीसरा आपका कोण चार, ये अब लेफ्ट साइड के देखेंगे, ठीक है, इस तिर्यक रेखा के लेफ्ट साइड के इन समांतर रेखाओं के ऊपर के कोण कौन सा हो गया चार और कौन सा हो गया आपके पास ये ए, आठ, कोण चार और कोण आपका क्या हो गया आठ हो गया, ठीक है। फिर इसके बाद आपके पास ये इन रेखाओं के नीचे के कोण, ये कोण तीन, ये हो गया कोण तीन और ये कहते कोण सात, ठीक है। आपके पास ये बराबर होंगे आपके, ये दो, ये आ गया छः, मैंने उन्हीं कलर से लिख दिया आपके पास। तो आपके पास ये कोण क्या होंगे बराबर होंगे। तो संगत कोण अभिकृत है क्या आपके पास कि यदि एक तिर्यक रेखा दो समांतर रेखाओं को, तो ये तिर्यक रेखा एल है, ये दो समांतर रेखाएँ एन और एम को इस प्रकार प्रतिच्छेद करें, ठीक है, रेखाओं का प्रतिच्छेद करें तो संगत कोण का प्रत्येक युग्म क्या होता है बराबर होता है। कोण एक बराबर कोण पाँच होगा, कोण दो बराबर कोण छः होगा, कोण चार बराबर कोण आठ होगा और कोण तीन बराबर कोण सात होंगे। और संगत कोणों को देखना कैसे, ये मैंने पहले भी बताया था, कल भी बताया था और क्या कहते हैं आज भी मैंने बता दिया है, ठीक है। सबसे पहले क्या करना आपने इसके तिर्यक रेखा के राइट साइड में देखिए, इस रेखा के ऊपर वाला कोण और कहते हैं एम रेखा के ऊपर वाला कोण, फिर एन रेखा के नीचे वाला कोण, फिर एम रेखा के नीचे वाला कोण, तो ये आपके पास संगत कोणों के युग्म हो गए। इसी तरह से आप राइट साइड में देखेंगे, क्या कहते हैं एन रेखा के ऊपर वाला कोण चार हो गया और यहाँ पे आठ हो गया, ठीक है। अब नीचे वाले कोण देखेंगे तो यहाँ पे हो गया कोण तीन और यहाँ पे हो गया कोण सात, तो ये आपस में क्या होंगे बराबर होंगे। तो इट मीन्स आपके पास दे रखा है, यदि आपके पास ये दे रखा है क्या, यदि एन पैरेलल टू एम, ये क्वेश्चन में क्या है आपके पास दिया है, ये क्वेश्चन में दिया होगा, ठीक है। तो संगत कोणों का प्रत्येक युग्म बराबर होगा, मीन्स कोण एक बराबर कोण पाँच, कोण एक बराबर कोण पाँच। दूसरा युग्म हो जाएगा आपके पास कोण दो बराबर कोण छः, कोण दो बराबर कोण छः, फिर कोण चार बराबर कोण आठ, कोण चार बराबर कोण आठ, ठीक है, कोण तीन बराबर कोण सात, कोण तीन बराबर कोण सात, तो ये बराबर होंगे, ठीक है।
अब आपके पास इसका विलोम है। यदि एक तिर्यक रेखा, यदि एक तिर्यक रेखा दो रेखाओं को इसका प्रतिच्छेद करे, आपको नहीं मालूम है कि ये समानांतर है या नहीं है, ठीक है। यदि एक तिर्यक रेखा दो रेखाएँ, दो रेखाओं को इस प्रकार प्रतिच्छेद करे कि संगत कोणों का एक युग्म बराबर हो, तो संगत कोणों का एक युग्म बराबर हो, ठीक है। अगर आपने प्रूव कर दिया ये संगत कोणों के चार युग्म बन रहे हैं ना, कोई एक बराबर आपने सिद्ध कर दिया, तो आपके पास ये जो दोनों रेखाएँ हैं ये परस्पर क्या होंगी, समानांतर होंगी। क्या मीनिंग हो, कोई एक ले लीजिए, आपके पास माना दे रखा है आपके पास कोण एक बराबर कोण पाँच प्रूव कर दिया आपने यहाँ पे ना। यदि आपने प्रूव कर दिया, सिद्ध कर दिया, क्या लिख दिया, यदि आपने सिद्ध कर दिया, सिद्ध कर दिया क्या कि कोण एक बराबर कोण पाँच, एक युग्म ले लिया मैंने, कोण एक बराबर कोण पाँच, तो आपके पास क्या होगी, इन रेखा, इन कोणों को बनाने वाली रेखाएँ कौन सी रेखाएँ हैं, एन और एम, तो एन पैरेलल टू क्या होगा आपके पास, एम होगा, ठीक है। यदि आप प्रूव कर देते हैं कि संगत कोणों का कोई एक युग्म क्या कहते हैं बराबर है, तो मैंने ये मान लिया कि कोण एक बराबर कोण पाँच है, तो आपके पास एन पैरेलल टू क्या होगा, एम होगा, ठीक है। फिर इसके बाद आपके पास एकांतर अंतःकोण अभिगृहीत है, तो ये क्या है आपके पास, यदि रेखा एल, यदि एक तिर्यक रेखा हमने एल ले ली है, ये दो समांतर रेखाएँ, दो समांतर रेखाएँ कौन सी, एन और एम को प्रतिच्छेद करें तो आपके पास एकांतर अंतःकोणों का प्रत्येक युग्म क्या होता है, बराबर होता है। तो एकांतर अंतःकोणों का युग्म मैंने बताया था, ये आपके पास तिर्यक रेखा है, ठीक है। तो तिर्यक रेखा के इस ओर का कोण और इस कोण, इस ओर का कोण, ठीक है, एक बराबर एक चार होगा। और आपके पास तिर्यक रेखा के इस ओर का कोण और इस ओर का कोण, ठीक है, कोण दो बराबर कोण तीन होगा, ठीक है, क्लियर हो गया। यदि एक तिर्यक रेखा एल है, वो दो समांतर रेखाएँ, अब दो समांतर रेखाएँ आपके पास गिवन है, ठीक है, कोई इस प्रकार प्रतिच्छेद करे तो एकांतर अंतःकोणों का प्रत्येक युग्म बराबर होगा। तो एकांतर अंतःकोणों की कल भी बताई थी कितने युग्म बनते हैं, दो युग्म बनते हैं, ये तो कोण एक बराबर कोण चार और कोण दो बराबर कोण तीन। तो आपके पास क्वेश्चन में क्या है, दो समांतर रेखाएँ दे रखी हैं, एम पैरेलल टू एन या एन पैरेलल टू एम दे रखा है, तो आपके पास क्या होगा, कोण एक बराबर कोण चार, ठीक है, तो कोण एक बराबर कोण चार, ठीक, ये क्वेश्चन में क्या होगा आपके पास दिया होगा, ठीक है। तो कोण एक बराबर कोण चार और कोण दो बराबर कोण तीन, क्लियर हो गया। अब इसका विलोम है आपके पास, यदि एक तिर्यक रेखा, यदि एक तिर्यक रेखा दो रेखाओं को, अब ये दो रेखाएँ समांतर हैं या नहीं हमें नहीं मालूम है, इनको इस प्रकार प्रतिच्छेद करें कि एकांतर अंत्यकोणों का एक युग्म बराबर है, ठीक है, तो दोनों रेखाएं क्या होंगी, परस्पर बराबर होंगी, मीन्स एन पैरेलल टू क्या होगा आपके पास, एम होगा। अब आप अगर आपने सिद्ध कर दिया कि कोण एक बराबर कोण चार या कोण दो बराबर कोण तीन दे रखा है, ठीक है, तो आपके पास एन पैरेलल टू क्या होगा, एम होगा, ठीक है। या तो क्वेश्चन में गिवन होगा या आपको सिद्ध करना पड़ेगा, तो ये हम क्वेश्चंस में करेंगे। यदि आपके पास गिवन है क्या कोई एक युग्म, तो मैंने मान लिया कोण एक बराबर कोण चार, ये एकांतर अंत्य कोण है ना, कोण एक बराबर कोण चार, मैंने सिद्ध कर दिया कोण एक बराबर कोण चार, तो आपके पास क्या होगा, एम पैरेलल टू क्या होगा, एन होगा, ठीक है। Thank you.